नया ट्रेंड हाई डिविडेंड, हमारी आज की खास पेशकश में आपका स्वागत है। नमस्कार, मैं हूं मानसी दवे। बजट में वित्त मंत्री ने डिविडेंड को लेकर बड़ा ऐलान किया है। बजट में हुए ऐलान से अब निवेशकों के खरीदारी के ट्रेंड में भी बदलाव देखने को मिला है। अब ज्यादा डिविडेंड देने वाली कंपनियां निवेशकों के रडार पर है। क्यों हुआ है ट्रेंड में बदलाव और कौन सी कंपनियां हैं डिविडेंड के लिए लिहाज से रडार पर, यही जानने के लिए हम लेकर आए हैं ये खास पेशकश। हमारे सहयोगी आशीष चतुर्वेदी और दीपांशु भंडारी बताएंगे कि कौन से हैं वो डिविडेंड डार्लिंग शेयर, और हमारे साथ जुड़ रहे हैं Tradeswift ब्रोकिंग के संदीप जैन, जो बताएंगे शेयरों में क्या हो आपकी रणनीति। तो आइए करते हैं शुरुआत दीपांशु और आशीष से एक एक कर दमदार शेयर्स हम समझेंगे, लेकिन उससे पहले जरा बजट में क्या हुआ है संदीप जी से वो समझ लेते हैं। संदीप जी नमस्कार, आज लंबी पारी खेल रहे हैं आप और बजट में डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर जो बड़े बदलाव हुए हैं, सबसे पहले तो यही बता दीजिए कि क्या है ये बदलाव और अब डीडीटी को लेकर स्थिति क्या है।
नहीं देखिए, काफी आ, समय से ये डिमांड थी और देखिए एक तरीके से ट्रिपल टैक्सेशन था और इंडस्ट्री की और Zee Business की तो बहुत बड़ी मुहिम थी कि एलटीसीजी और डीडीटी दोनों हटे, तो सर्टेनली देखिए हटा तो है बट थोड़ा सा बिटर टेस्ट अभी भी है और यही है कि कुछ सेगमेंट्स के लिए बहुत बढ़िया है और कुछ के लिए खराब है, बट फिर भी ट्रिपल से अब डबल टैक्सेशन तक पहुंचे हैं, तो हो सकता है कि इतना जब हल्ला गुल्ला होगा और इतनी जब डिमांड वापस से जाएगी तो हो सकता है कि इसके ऊपर भी रिकंसिडरेशन हो। ये ये है कि जो हाई टैक्स ब्रैकेट्स वाले जो इन्वेस्टर्स है उनके हाथ में टैक्सेशन ज्यादा लगेगी, क्योंकि अब इन्वेस्टर्स के हाथ में पहले ये टैक्स फ्री होके आता था, तो जो सत्रह परसेंट कॉर्पोरेट देती थी उसके जगह पे अब इन्वेस्टर्स को देना पड़ेगा, और जो दस लाख के ऊपर वाले हैं। सो ओवरऑल मुझे ऐसा लगता है कि ये फिर भी एक अच्छा रेजिम है कि जो कंपनियां एमएनसीज हैं, जो पीएसयूज है, वो लोग सर्टेनली वैसे ही डोल आउट करते हैं डिविडेंड, तो उसके लिए बहुत बड़ा कॉस्ट एक कम होगा, जो कि पंद्रह प्लस जो सरचार्ज लग के सत्रह परसेंट, तो एक्स्ट्रा आपके पास बीस परसेंट और कैश फ्लो आ गया, तो ईपीएस में इंक्रीमेंट होगा और मेरे हिसाब से ईपीएस इंक्रीशन के एक्रीशन की वजह से वैल्यूएशन भी बढ़ेगी। फिर इंटरिम डिविडेंड्स इस साल में काफी आएंगे मुझे लगता है कि इस पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर में, और इंडिविजुअल फाइल में जिनमें दस लाख से नीचे की इनकम है तो उनके लिए तो ठीक है, और कई लोग ऐसा भी हो सकता है कि एचयूएफ में कन्वर्ट करेंगे अपने होल्डिंग को, या फिर जिन होल्डिंग कंपनीज है जहां पे शेयर होल्डिंग होती है उनको फायदा होगा, क्योंकि कॉर्पोरेट टैक्स वैसे ही कम हो गए इंडिया में। तो मुझे लगता है बीबीटीसी, महाराष्ट्र स्कूटर्स, ये कई कंपनियां हैं जो ऑलरेडी अच्छा मूव दे चुके थे इस पर्टिकुलर मूव से। So overall I think net net अभी भी कुछ करना बाकी है, जो कि जो इन्वेस्टर्स के हाथ में जाके जो टैक्सेशन लगेगा, जो हायर टैक्स ब्रैकेट वाले हैं, बट नेवरदलेस अभी भी ये बहुत अच्छा मूव है, जिसको मुझे लगता है कि पिछले बजट में और इस बजट में एक जो फर्क है, पिछले बजट में बाईबैक टैक्स लगने का वो आया था और इस बार कोई भी टैक्स लगा नहीं, बट फिर भी मार्केट ने बहुत ही बड़ा थम्स डाउन दिया था सैटरडे को। बट अगेन अब देखिए दो दिनों में बहुत जबरदस्त जब बारीकियों को समझा मार्केट ने और जब ब्रॉडर पार्टिसिपेशन आया तो मार्केट ऑलरेडी बहुत बड़ा थम्स अप दिया और अब अपने लेवल्स के ऊपर आ गया और बारह हजार के ऊपर अच्छा ट्रेड कर रहा है।
ओके, तो चलिए अब एक एक कर दमदार डिविडेंड अट्रैक्टिव शेयर समझ लेते हैं। दीपांशु और आशीष के पास एक लंबी रिसर्च है। शुरुआत आशीष आपसे करेंगे, कौन सा पहला शेयर है आपकी लिस्ट में और क्यों है वो सबसे ज्यादा अट्रैक्टिव, बताएं।
बिल्कुल, पहला स्टॉक है वेदांता। देखिए देश की सबसे बड़ी डाइवर्सिफाइड मेटल कंपनी। अगर आप इनके प्रोडक्ट पोर्टफोलियो को देखें तो एल्यूमिनियम, कॉपर, साथ ही स्टील, आयरन ओर इसका उत्पादन करते हैं। ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन का भी इनका कामकाज है। साथ ही अगर आप देखें तो जो ग्लोबल चिंताएं, इसका सीधा असर देखने को मिलता है। चाइना से करीब 9% आय आती है, तो वेदांता के जो स्टॉक प्राइसेस में काफी दबाव देखा गया था। इसके हिसाब से अगर आप इसकी डिविडेंड यील्ड देखें तो मौजूदा भाव के हिसाब से काफी बढ़िया डिविडेंड यील्ड निकल कर आ रही है। 13.6% की डिविडेंड यील्ड है। बुक वैल्यू के लिहाज से भी देखें तो बैलेंस शीट मजबूत नजर आ रही है, करीब एक सौ अठहत्तर रुपए की बुक वैल्यू है। कैश रिच कंपनी 8,600 करोड़ की नकदी है और आगे भी जाके ऐसा माना जा रहा है कि जो ग्लोबल इकोनॉमी में सुधार होगा इसका सीधा बेनिफिशियरी होगा वेदांता यहाँ पर आपको। और जो Q3 के नतीजे भी हमने आए थे वो देखे थे, वहां पर भी बढ़िया एक इंप्रूवमेंट देखने को मिला। इनके मार्जिन जो हैं वो 24% से बढ़कर 30% हुए, तो 13.6% की डिविडेंड यील्ड के साथ ये स्टॉक काफी अट्रैक्टिव लग रहा है।
ओके, और लगातार 2015 से लेकर 2019 तक का ट्रेंड अगर हम डिविडेंड का देखें तो काफी अट्रैक्टिव, यानी कि ये कंपनी लगातार डिविडेंड देने का दम रखती है। Sandeep ji, dividend yield 13.63%, क्या आपको ये स्टॉक आकर्षक लग रहा है?
नहीं, वेरी फ्रैंकली बहुत ज्यादा आकर्षक नहीं लगता और मैं कम बोलूंगा। पिछली बार मैंने समय ज्यादा ले लिया था तो मैं सिंपली होल्ड की राय दूंगा और 160 का टारगेट बहुत ज्यादा मुझे कन्विक्शन नहीं आता इस स्टॉक में।
ओके, तो यहाँ पर होल्ड की राय है, 160 का टारगेट है वेदांता के लिए एक्सपर्ट की तरफ से। एक और स्टॉक समझ लेते हैं, दीपांशु के पास चलते हैं। दीपांशु, आपकी सूची में सबसे पहला शेयर कौन सा है और कैसे अट्रैक्टिव है, बताएं।
मानसी, पीएनजी हेल्थ से शुरू करते हैं। संदीप जैन साहब को थोड़े अपने पॉइंटर्स रिपीट करने पड़ेंगे क्योंकि इन्होंने 10 की कमाई में भी स्टॉक को रेकमेंड किया था, बट काफी मजबूत स्टॉक है। फंडामेंटल्स तो जैन साहब बता देंगे, बट डिविडेंड के लिहाज से देखें तो लगभग 10% की डिविडेंड यील्ड है, तो काफी अट्रैक्टिव डिविडेंड यील्ड है। क्वालिटी प्रमोटर है, प्रमोटर की होल्डिंग 52% के आसपास है, म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग बहुत हाई है, तो इंस्टीट्यूशनली काफी स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, स्टेबल स्टॉक है और आगे जाके अच्छे गेंस दे सकता है। अगर आप देखें तो पिछले साल, पिछले पांच साल से अच्छा डिविडेंड ट्रैक पेइंग रिकॉर्ड है और 2017 में एक बहुत बड़ा इन्होंने डिविडेंड दिया था, तो हो सकता है कि ये नए टैक्स चेंजेस लगे उससे पहले एक और बड़ा डिविडेंड आ सकता है, ऐसी संभावना इसमें पॉसिबल है, बट काफी अट्रैक्टिव यील्ड है, 10% के आसपास। पीएनजी हेल्थ कंपनी का नाम है।
बिल्कुल Sandeep ji, PNG health care 9.95% की डिविडेंड यील्ड है इसकी और साथ ही म्यूचुअल फंड्स के भी पॉजिटिव रडार पर यह स्टॉक है, जिस तरह से दीप हमें बता रहे हैं। पीएनजी हेल्थ एक बार फिर से दोहराइएगा आपकी कमेंट्री।
हाँ बिल्कुल, दस की कमाई में मैंने ये स्टॉक दे दिया था। और वेरी फ्रेंकली उस टाइम पे अनिल जी ने एक बहुत ही अच्छा सवाल पूछा था, क्योंकि मैं लाल वाला मुथूट, नीला वाला मुथूट का एक जिस तरीके से करता हूँ, एल एन टी इन्फोटेक को, दूसरी है एल टी टी एस, तो इन कंपनियों को याद रखने का तरीका, तो मैंने P N G H H L, वो है PNG hygiene and health care limited, जो ग्यारह साढ़े ग्यारह हजार के भाव है, तो उसको अब हमने कर दिया पीएनजी डबल एच, और ये है PNG single H, PGHL. अगर अनिल जी ये शो देख रहे हैं तो सर्टेनली अनिल जी तक ये मैसेज जाएगा, क्योंकि मैंने कमिटमेंट दिया था कि दूसरे शो तक कर लेंगे। और वेरी फ्रेंकली ट्विटर पे अनिल जी को और मुझे किसी ने टैग करके ये चीज बताई, और thank you to the follower also, कि बहुत सारे फॉलोअर्स जो हमारे शो को देखते हैं। बट एनीवेज मुझे लगता है कि मैंने फंडामेंटल्स बहुत अच्छे से दिए हैं, और मुझे लगता है जो अच्छी ब्रांड्स है स्टेबल में, जो बेहतरीन वैल्यूएशन है, और मर्क के नाम से पहले कंपनी जानी जाती थी, तो इन सबको, और प्लस जी ने, Zee Business ने अभी ट्वीट किया भी है दस की कमाई को वापस से, तो मैं बोला कि वहां पे फंडामेंटल स्कोर देख ले कम समय लेते हुए, बट पचपन सौ रुपया का टारगेट मुझे लगता है कि इस स्टॉक में बहुत आराम से अचीव होगा। बेहतरीन स्टॉक है, बिल्कुल लॉन्ग टर्म के लिए लेना चाहिए।
ओके, तो पीएनजी हेल्थ के बदले अब पीजीएच ये कहना होगा। 5550 के टारगेट्स यहां पर ध्यान में रखें, आप खरीदारी का मन बनाकर चल सकते हैं। ध्यान रखिएगा 6 से 9 महीने के ड्यूरेशन के लिए टारगेट्स आपको दिए जा रहे हैं। आशीष, अगला शेयर आपकी सूची में कौन सा है?
अगला स्टॉक भी मेटल सेक्टर से ही है, नालको कंपनी, सरकारी नवरत्न कंपनी और पूरी तरीके से इंटीग्रेटेड एल्यूमिनियम उत्पादक, यानी बॉक्साइट, एल्यूमिनियम और एल्यूमिनियम फिनिश प्रोडक्ट्स कंपनी बनाती है। और मौजूदा भाव के हिसाब से अगर आप देखें तो साढ़े तेरह परसेंट की डिविडेंड यील्ड निकल कर आ रही है और बुक वैल्यू भी काफी मजबूत है, पचपन रुपए की बुक वैल्यू है। कंपनी के ऊपर कोई भी कर्ज नहीं है, साढ़े तीन हजार करोड़ की नकदी है। साथ ही आप देखें तो कंपनी एल्यूमिनियम सेगमेंट में क्षमता विस्तार भी कर रही है। मौजूदा क्षमता इक्कीस लाख टन से बढ़ाकर इकतीस लाख टन करने जा रहे हैं और दो हज़ार इक्कीस तक ये काम पूरा होगा। एल्यूमिनियम की क्षमता विस्तार इसके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि एल्यूमिनियम से बेहतर मार्जिन एल्यूमिनियम में मिलते हैं। तो यानी दो हज़ार इक्कीस के बाद से हम देखेंगे कि कंपनी के मार्जिन और मुनाफे में बढ़त देखने को मिलेगी। साढ़े तेरह परसेंट की डिविडेंड यील्ड मिल रही है तो काफी अट्रैक्टिव है स्टॉक।
ओके, Sandeep ji, कर्ज मुक्त कंपनी एलुमिना की क्षमता विस्तार पर कंपनी का फोकस और साढ़े तेरह प्रतिशत की डिविडेंड यील्ड कंपनी एंजॉय कर रही है, इस पर आपकी राय क्या होगी नालको?
बिल्कुल, और सबसे बढ़िया बात है कि बहुत ही करेक्टेड स्टॉक है और जिन लेवल्स पे वहां से एक बहुत बड़ा बाउंस बैक मुझे लगता है कि आना चाहिए। उमदा स्टॉक है, बट जनरली मैं मेटल्स को बहुत कम रेकमेंड करता हूं और पीएसयू, और ये पहला पीएसयू है जिसको हम डिस्कस कर रहे हैं, और मैंने कमेंट्री में शुरू में बोला भी था कि पीएसयू स्टॉक्स के लिए तो वाकई में बहुत बेहतरीन है ये मूव, और ये लोग डिविडेंड्स भी देते हैं तो इनके तो बहुत बड़ा कॉस्ट बचना है, और ये लोग कंपल्सरीली इनको डिविडेंड देना पड़ता है क्योंकि सरकार मांगती है, तो इनफैक्ट इनके लिए बहुत बड़ा कॉस्ट सेविंग है। तो मेरे हिसाब से तो बिल्कुल साढ़े तेरह परसेंट वाली डिविडेंड यील्ड और इतने सस्ते वैल्यूएशन पे मिल रही है, बिल्कुल ग्रैब करना चाहिए। और वो भी डेट्स भी नहीं है, अगर बैलेंस शीट में तो वो और बड़ा एडवांटेज है। तो मेरे हिसाब से जबरदस्त स्टॉक है, लेना चाहिए।
ओके, तो पचपन के टारगेट्स को ध्यान में रखा जाए। कर्ज मुक्त कंपनी है, फंडामेंटल्स अच्छे हैं और डिविडेंड के लिहाज से भी काफी आकर्षक नालको साबित होती हुई खरीदारी का मन बनाकर चल सकते हैं। अच्छे करेक्शन पर यह स्टॉक आपको मिल रहा है, बिल्कुल खरीदारी यहाँ पर की जा सकती है। अगला स्टॉक दीपांशु आपकी तरफ से कौन सा होगा?
मैं दो स्टॉक्स दूँगा मानसी, क्योंकि दोनों ही ऑयल मार्केटिंग कंपनीज हैं और जैसा आशीष भी बोल रहे थे और जैन साहब भी बोल रहे थे, काफी सारी पीएसयू कंपनीज हमारी लिस्ट में आएंगी, क्योंकि जब डिविडेंड यील्ड की बात करें तो काफी अट्रैक्टिव डिविडेंड यील्ड होती है। तो आईओसी और एचपीसीएल दोनों ही स्टॉक्स की अगर बात करें तो फंडामेंटल्स लगभग दोनों के सिमिलर ही हैं, हालांकि आईओसी थोड़ा और डाइवर्सिफाइड प्लेयर है और अब एचपीसीएल का प्रमोटर कैटेगरी ओएनजीसी के अंदर आता है, तो क्वाजाई गवर्नमेंट कंपनी है एचपीसीएल, बट तीन वैसे तो है ही गवर्नमेंट ओएमसी। आठ परसेंट की डिविडेंड यील्ड है आईओसी की और लगभग सात परसेंट की डिविडेंड यील्ड है एचपीसीएल की। अगर आईओसी की बात करें तो डेकेड लो पर इसकी वैल्यूएशंस चल रही हैं, तो उस लिहाज से भी काफी अट्रैक्टिव है। और क्योंकि अब ये नए डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स से रिलेटेड चेंजेस आने वाले हैं, तो उससे पहले बाजार का अनुमान है कि काफी आकर्षित डिविडेंड अनाउंस कर सकती हैं ये दोनों ही कंपनीज। देखें तो प्रमोटर शेयर होल्डिंग लगभग दोनों में ही इक्यावन परसेंट के आसपास है। फंड्स की होल्डिंग भी काफी हाई है, रिटेल होल्डिंग भी इन स्टॉक्स में हाई ही है। काफी टाइम से अंडर परफॉर्म कर रही हैं, क्योंकि जिस तरह से हम तेल के दामों में मूवमेंट देख रहे हैं, थोड़ी वॉलेटिलिटी बढ़ी हुई है। पर इसके अलावा अगर आप देखें तो कोई ऐसा रीजन नहीं है जिसकी वजह से आगे और दबाव होना चाहिए। हमने देखा कि तेल के प्राइसेस में भी अच्छा करेक्शन हो गया है। सिंगापुर जीआरएम्स अभी भी थोड़े लो हैं, ऑलमोस्ट पंद्रह साल के लो पर हैं, बट यहां से फिर एक्सपेक्टेशन यही है कि आगे भी बढ़ेंगे और बेस इफेक्ट से भी इन्हें फायदा मिलेगा। तो आगे जाके फंडामेंटल्स भी थोड़े इंप्रूव लग रहे हैं और जैसे कि मैंने कहा एक बड़ा डिविडेंड आ सकता है, तो उसके पहले काफी आकर्षित लग रहे हैं। और इनका अगर आप पिछले पांच साल का ट्रैक रिकॉर्ड भी देखें तो डिविडेंड का काफी मजबूत ट्रैक रिकॉर्ड है डिविडेंड पेइंग का, जो आगे जाकर भी बरकरार ही रहेगा।
हम्म संदीप जी, आजकल कुछ बहुत ही ज्यादा खबरों में है, दो तीन खबरों में से तो उसमें से एक क्रूड के प्राइसेस भी हैं और ऑयल मार्केटिंग कंपनियों पर इसका क्लियर कट इंपैक्ट भी हम देख रहे हैं। साथ ही अगर डिविडेंड यील्ड की बात करें तो आईओसी 8.1 परसेंट, एचपीसीएल 6.9 परसेंट, दोनों पर ही अपनी राय दीजिए।
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए आईओसी बहुत बड़ा करेक्शन दिखा चुका है, जैसा कि अभी बता ही रहे थे कि अपने एकदम one of the lowest valuations पे चल रहा है और इतने बड़े करेक्शन के बाद मुझे लगता है कि बिल्कुल कल एक बाउंस बैक भी दिया है और भी ये बाउंस बैक देगा। बिल्कुल 130 के टारगेट के लिए बिल्कुल इसको खरीदना चाहिए। डिविडेंड यील्ड हाँ आठ परसेंट है, एचपीसीएल वहां पे भी बेहतरीन डिविडेंड यील्ड है, तो वो भी मैं यही कहूंगा कि उसको होल्ड करके रखें। और सबसे ज्यादा कन्विक्शन मुझे इन तीनों कंपनियों में आता है बीपीसीएल पे, तीनों अगर ओएमसीज की बात करें, क्योंकि वहां पे एक बहुत बड़ा जो एक ट्रिगर हुआ है डिसइन्वेस्टमेंट का और वो बहुत ऊपर के वैल्यू पे होगा। और काफी दिनों से मैंने इनफैक्ट दूसरी स्ट्रेटेजी भी बता रखी है कि 450 460 के पुट्स भी बेच के काम किया जा सकता है, बट ओवरऑल बीपीसीएल में साढ़े तीन चार परसेंट का डिविडेंड यील्ड है, इसलिए वो कम अट्रैक्टिव है डिविडेंड यील्ड के लिहाज से, बट फिर भी BPCL is number one, number two is IOC, number three is HPCL.
Okay, और यहाँ पर टारगेट्स कौन से बता रहे हैं आप इन दोनों शेयरों के लिए?
आईओसी में 130 है, बीपीसीएल में दो सौ एचपीसीएल में 280 है और बीपीसीएल में मुझे लगता है कि साढ़े पाँच सौ के टारगेट के लिए काम करना चाहिए।
ओके, तो चलिए यहाँ पर पाँच से छह शेयर्स हमने डिस्कस किए जो कि आपके फायदे के हिसाब से काफी अच्छे हैं, डिविडेंड अट्रैक्टिव स्टॉक्स हैं, लेकिन और चार शेयर्स आपका इंतजार कर रहे हैं। फिलहाल वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का, जल्द लौट रहे हैं, बने रहें। नया ट्रेंड हाई डिविडेंड, ब्रेक के बाद हमारी इस खास पेशकश में आपका स्वागत है और अब आशीष के पास चलते हैं। आशीष, वेदांता और नालको के बाद तीसरा कौन सा शेयर है जो आप बताने वाले हैं?
मानसी, मेरी लिस्ट में तो आज सारी जितने भी स्टॉक्स हैं वो मेटल और माइनिंग स्पेस से। देखिए, कारण ये कि ग्लोबल अनसर्टेनिटी इतनी देखने को मिली और ट्रेड वॉर का सबसे ज्यादा नुकसान पूरा मेटल और माइनिंग स्पेस को ही देखने को मिला। कारण ये कि जो इनके प्राइजेस होते हैं, मेटल की कमोडिटी जो प्राइजेस हैं वो ग्लोबली कोरिलेटेड होते हैं, इसका ही है। इसके लिए अगले जो स्टॉक है वो हिंदुस्तान जिंक है, वेदांता रिसोर्स की सब्सिडरी कंपनी है, जिंक, लेड और सिल्वर का उत्पादन करती है। मौजूदा भाव के हिसाब से अगर आप देखें तो ऑलमोस्ट 10.4% की डिविडेंड यील्ड निकल कर आ रही है। और जैसा कि मैंने आपको बताया, इस स्टॉक के अंदर गिरावट का कारण यही है कि ग्लोबल अनसर्टेनिटी है, लेकिन अब आगे जाकर ऐसी उम्मीद की जा रही है कि अब कहीं ना कहीं एक ग्लोबल रिकवरी देखने को मिलेगी, जिससे जो मेटल और जो दूसरी कीमतें हैं उसमें भी सुधार देखने को मिलेगा। कर्ज मुक्त कंपनी करीब 640 करोड़ की नकदी कंपनी और रिटर्न ऑन इक्विटी का ट्रैक रिकॉर्ड काफी शानदार है, करीब 21% का रिटर्न ऑन इक्विटी निकल के आती है। डिविडेंड यील्ड 10.4% की है।
ओके, 10.4% हिंदुस्तान जिंक अगला शेयर। संदीप जी, डिविडेंड के ट्रैक रिकॉर्ड्स के हिसाब से क्या यहाँ पर खरीदारी करनी चाहिए?
देखिए, होल्ड ही कर सकते हैं। वैसे भी मैं मेटल्स पे थोड़ा मुझे कन्विक्शन कम आता है ओवरऑल, और मैं मेटल्स की जब भी बात होती है तो मैंने एनएमडीसी, मॉइल और इन स्टॉक्स को ज्यादा रिकमेंड किया है, बट हिंदुस्तान जिंक भी certainly better of the lot है, हिंडाल्को, हिंदुस्तान जिंक, और मेरे हिसाब से हिंदुस्तान जिंक को होल्ड करके रखा जा सकता है। और जो मैं टारगेट दूंगा वो करीब है वन नाइन्टी, टू थर्टी का।
ओके, तो यहाँ पर अगर आपकी पोजीशन है तो इसे इंटैक्ट रखें, ये राय एक्सपर्ट की तरफ से आती हुई दिख रही है। दीपांशु, अगला शेयर आपकी तरफ से?
मेरी तरफ से भी पीएसयू शेयर्स ही हैं जो फोकस में रहेंगे, क्योंकि डिविडेंड की बात करें तो सबसे ज्यादा फोकस वहीं पर आ रहा है। आज ये शेयर काफी न्यूज में है। REC, rural electrification corp, shadow bank कह सकते हैं, एनबीएफसी कह सकते हैं, लेंडिंग का बहुत बड़ा कारोबार है। डिविडेंड यील्ड की बात करें तो काफी आकर्षित यील्ड है 7.8 परसेंट और अभी इन्होंने डिविडेंड डिक्लेयर करा है ग्यारह रुपए पर शेयर का। तो ऑलरेडी अगर आप कल के मौजूदा क्लोजिंग से देखें तो साढ़े सात परसेंट की यील्ड का डिविडेंड ऑलरेडी डिक्लेयर किया है और शायद एक और डिविडेंड आ सकता है इस साल के खत्म होने से पहले, इस फाइनेंशियल ईयर के खत्म होने से पहले। पिछले पांच साल का ट्रेंड देखें तो अच्छा ही डिविडेंड यील्ड इनकी आ रही है, बढ़ती ही जा रही है। और अगर फंडामेंटल्स के लिहाज से भी बात करें तो इनके नतीजों में हमने देखा कि एनपीएस कम हुए हैं, बल्कि एनपीएस आठ क्वार्टर के निचले स्तर पर हैं।
एनआईआई में भी लगभग 9 परसेंट की बढ़त देखने को मिली है, मुनाफे में भी अच्छी बढ़त हुई है, तो ऑपरेशनल लिहाज से भी काफी अच्छे रिजल्ट्स हैं, थोड़ा इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। फंडामेंटली तो अच्छी लगी रही है, बट पावर से रिलेटेड है तो थोड़ी हेडविंड्स तो हमेशा लगी रहेंगी, पर काफी आकर्षित यील्ड है और कुछ ऐसे ट्रिगर्स भी हैं जिससे आगे जाके अपसाइड देखने को मिल सकता है।
ओके संदीप जी, आरईसी, इस पर आप क्या राय देंगे?
नहीं, बिल्कुल फंडामेंटल्स बहुत सही हुए हैं और रिजल्ट्स भी अच्छे आए हैं और एसेट क्वालिटी सबसे बड़ा चिंता का विषय रहता है इन टाइप की कंपनियों में, जहां पे अब पॉजिटिविटी दिख रही है तो मेरे हिसाब से जिन्होंने ले रखा है वो होल्ड करके रखे और जिनको लेना है वो थोड़ा बाय ऑन डिक्लाइंस की रणनीति अपना सकते हैं, क्योंकि काफी थोड़ा चला भी है, बट 170 के टारगेट के लिए आराम से स्टॉक को लेना चाहिए डिक्लाइंस पे।
ठीक है, तो अगर आपकी एग्जिस्टिंग पोजीशन से इसे बिल्कुल इंटैक्ट रखें, नई खरीदारी का मन बनाना है तो थोड़ी सी गिरावट का इंतजार करें, जैसे इस पर डिक्लाइन देखते हैं आप खरीदारी का मन बनाकर चल सकते हैं। 170 के टारगेट से यहाँ पर आपको मानकर चलने हैं। आशीष, आपकी तरफ से अगला शेयर कौन सा होगा?
आखिरी स्टॉक है कोल इंडिया, दुनिया की सबसे बड़ी कोल उत्पादक कंपनी है, सरकारी कंपनी है। मौजूदा भाव के हिसाब से अगर आप देखें तो 7.2 परसेंट की डिविडेंड यील्ड निकल कर आती है। रिटर्न ऑन इक्विटी का आंकड़ा मुझे काफी बढ़िया लगता है, ऑलमोस्ट 40 परसेंट का रिटर्न ऑन इक्विटी का ट्रैक रिकॉर्ड है कंसिस्टेंटली, और कैश पोजीशंस बहुत बढ़िया है कंपनी के पास, कैश रिक्वायरमेंट्स काफी ज्यादा है। इसके हिसाब से अगर आप कैलकुलेशन करके देखें तो फिफ्टी फोर रुपीज प्रति शेयर का कैश पर जो रेशियो होता है वो निकल कर आता है। और Q four F I nineteen के बाद से हमने देखा था कि नतीजों में लगातार सुधार देखने को मिला है। जो सातों सब्सिडरी हैं उनका ऑपरेशनल परफॉर्मेंस काफी सुधरा है, मुनाफे में आई है और आगे भी बेहतर प्रदर्शन की उम्मीद है।
ओके, तो क्लियरली कोल इंडिया डिविडेंड का ट्रैक रिकॉर्ड भी अट्रैक्टिव है और डिविडेंड यील्ड भी अट्रैक्टिव है। संदीप जी, आपकी राय?
नहीं, बिल्कुल बहुत बड़ा करेक्शन ये स्टॉक देख चुका है और अपने आईपीओ प्राइसेस के नीचे चल रहा है जहां तक मुझे याद है। और मुझे लगता है कि आज देखिए अनिल जी ने भी इसको दिया है स्टॉक और पिछले 2-3 दिनों से बात हो रही है और अच्छा परफॉर्म कर भी रहा है। तो मुझे ऐसा लगता है कि इतने बेहतरीन फंडामेंटल्स वाली कंपनी, इतने बढ़िया डिविडेंड यील्ड वाली कंपनी जिन्होंने ले रखा वो बिल्कुल होल्ड करें और खरीदना भी है इन लेवल्स पे। और मुझे ऐसा लगता है कि हो सकता है कि आने वाले दिनों में ये 225-30 के टारगेट्स दिखाए।
ठीक है, टू थर्टी के टारगेट्स को यहाँ पर ध्यान में रखना है। पोजीशन से तो होल्ड कीजिए, नई खरीदारी भी की जा सकती है। और आखिरी शेयर दीपांशु आपकी तरफ से आज के लिए कौन सा है?
पावर सेक्टर से ही रिलेटेड है PTC India limited. PTC financial से कंफ्यूज नहीं करिएगा, पीटीसी इंडिया लिमिटेड है कंपनी का नाम। 7.2 परसेंट की यील्ड यहाँ पर भी है। अच्छा डिविडेंड आ रहा है पिछले चार पांच साल से। प्रमोटर शेयर होल्डिंग कम हुई है, 16 परसेंट है, बट एफआई शेयर होल्डिंग काफी हाई है, 36 परसेंट है। इंस्टीट्यूशनली हेल्ड स्टॉक है। हालांकि पावर सेक्टर से रिलेटेड परेशानियों की वजह से यहाँ पर भी हमें हमने दबाव जरूर देखा है, पर क्योंकि अब अपटिक के साइंस आ रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई में रिवाइवल देखा है, इकोनॉमिक सेंटिमेंट भी इंप्रूव हो रहा है, तो आगे जाकर भी कंपनी को फायदा मिल सकता है अगर पावर सेक्टर में टर्न अराउंड आता है। और उसके अलावा अगर आप देखें तो आकर्षित यील्ड तो है ही इसकी।
ओके, 2015 से 19 तक बढ़ते क्रम में डिविडेंड का ट्रैक रिकॉर्ड और डिविडेंड यील्ड 7.2 परसेंट। Sandeep ji, PTC India, इस स्टॉक पर आपकी राय क्या है?
सबसे बढ़िया बात है कि बहुत करेक्टेड स्टॉक है, डाउनसाइड बहुत कम लगती है और जहां तक मुझे याद है शायद एफएनओ से भी ये स्टॉक निकल चुका है। तो ये सब टाइप की जब चीजें होती है तो स्टॉक चलता है और मुझे लगता है कि पीएसयूज में जब भी निवेश करें तो कैपिटल अप्रिसिएशन तो है ही है एक ऑब्जेक्टिव, डिविडेंड यील्ड बहुत बड़ा ऑब्जेक्टिव है और वो ये अच्छे से बखूबी ये सॉल्व करता है। और पावर सेक्टर के ऊपर देखिए सरकार काफी फोकस्ड है और इन सब के ऊपर बहुत चिंतित है, जो भी प्रॉब्लम्स है उन सबको सॉल्व करने में, तो देर सवेर प्रॉब्लम सॉल्व भी होंगी और बेहतर भी होगी सिचुएशन। तो मुझे लगता है बिल्कुल इस स्टॉक में होल्ड करके चलें और थोड़ा नीचे आए तो बाई भी किया जा सकता है पैंसठ से सत्तर रुपए तक के टारगेट्स के लिए।
ठीक है, 65 टू 70 के टारगेट्स को ध्यान में रखें, एग्जिस्टिंग पोजीशंस को मेंटेन करें और थोड़ी सी गिरावट अगर आप देखते हैं तो अट्रैक्टिव लेवल्स ये बन जाएंगे, खरीदारी का मन भी यहाँ पर बनाया जा सकता है। आ, संदीप जी शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए, सवालों के जवाब देने के लिए और अपना एनालिसिस हमारे साथ शेयर करने के लिए। दीपांशु और आशीष आपका भी शुक्रिया हमारे साथ बनने के लिए। और इसी के साथ हमारी इस खास पेशकश में फिलहाल इतना ही, लेकिन आप बने रहें जी बिजनेस के साथ। नमस्कार।